हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में इकोनॉमिक का नेक्स्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं। इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखे थे, हम स्वयं सहायता समूह के बारे में जाने थे। तो इस वीडियो में हम लोग हमारे व्यवसाय बैंकों का जो प्रमुख कार्य है उसके बारे में जानेंगे और साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि व्यवसाय बैंक होते क्या। चौथा जो चैप्टर चला वो भी आपका समाप्त होने वाला है कुछ ही, अब इसका क्वेश्चन बाकी है तो वो सारे क्वेश्चन को हम देख लेंगे बारीकी से। उसके बाद हम लोग फिफ्थ अध्याय में चल जाएंगे। तो जो भी स्टूडेंट इस बार class 10th का 2023 में एग्जाम देने वाला है उन सारे स्टूडेंटों के लिए मतलब बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये कि लॉन्ग क्वेश्चन में अभी तक में ये बहुत बार पूछे गया है, तो इसे आप वी वी एम मार्क करके रख सकते हैं और आप एक बार इसे ज़रूर देखिएगा और उसके बाद आप इसको नोट्स बना लीजिएगा। और इस तरीके से आप, जैसे हमने इसमें पॉइंट टू पॉइंट लिखे, इस तरीके से आपसे आप लिखिएगा तो आपको पूरा में पूरा नंबर मिलेगा। जैसे 5 अंक का पूछा गया तो 5 में 5 अंक आपका ज़रूर मिलेगा, एक भी अंक आपका कट नहीं होगा। तो चलिए हम लोग जानते हैं, आज का क्वेश्चन देखते हैं कि मेरा क्या है। मेरा क्वेश्चन है कि व्यवसाय बैंक के प्रमुख कार्यों का वर्णन करिए। व्यवसाय बैंक का क्या-क्या कार्य होता है उन्हीं के बारे में हमें बताना है। तो चल जानते हैं कि क्या-क्या उनके प्रमुख कार्य होते हैं। व्यवसाय बैंक के प्रमुख कार्य निम्नलिखित है। तो जानते हैं कि क्या-क्या इनके कार्य हैं। जैसे जमा राशि को स्वीकार करना। व्यवसाय बैंक क्या करता है, व्यवसाय बैंक जो व्यवसायी लोग होते हैं उस तरीके से जो एक, मतलब अकाउंट खुलाते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, व्यवसाय बैंक। जो व्यवसाय संबंधित कार्य यानी कि बिजनेस संबंधित कार्य कार्यों के लिए ज़्यादा मतलब हेल्पफुल होते हैं कि जैसे कि आज ही जमा किया कल निकालना है तो कल उसे तुरंत कैश दे देगा, या लॉन्ग टाइम के लिए भी जमा राशि को स्वीकार कर सकता है। तो ये सब क्या होता है कि ये व्यवसाय बैंक एक तरीके से मतलब कह सकते हैं कि आम जो सिविलियन नागरिक होता है उससे अलग रखा गया है। तो देखते हैं कि उनका क्या कार्य है कि जमा राशि को स्वीकार करना। इसका पहला हम काम क्या देखते हैं कि जमा राशि को स्वीकार करना। जैसे कि कोई भी राशि को जमा करेगा तो उसको क्या करता है, स्वीकार करता है। जैसे क्या है कि जमा राशि को स्वीकार करना व्यवसाय बैंक का प्रमुख कार्य है। यह अपने ग्राहक को जमा राशि के रूप में मुद्रा प्राप्त करते हैं और उसके सामान्य ग्राहकों को लाभ होता है। वह क्या करता है कि जो व्यवसाय बैंक होता है, जो व्यवसायी लोग के लिए मतलब अलग से जैसे अकाउंट बनते हैं, तो वो क्या करते हैं, जमा राशि को स्वीकार करता है। उसमें हम कह सकते हैं पैसा जमा करते हैं और वह मुद्रा को उपयोग करते हैं। सामान्य जो ग्राहक होते हैं उनको क्या करते हैं, लाभ होता है, उससे जो इंटरेस्ट आता है वो अगर कोई किसी को ज़रूरत है तो उससे लोन के जरिए बहुत कम इंटरेस्ट पे लेते हैं। तो वह उन्हीं पैसा को बैंक दूसरे लोगों को देता है, क्योंकि बैंक के पास तो अपना कोई पैसा होता नहीं है। उन्हीं के इंटरेस्ट से जो पैसा आता है वही बैंक का पैसा होते हैं। क्या करेगी, सामान्य ग्राहकों को लाभ होता है और उन लाभों का कुछ अंश बच जाता है। उसके जो कुछ ब्याज का अंश होता है वह बच जाता है। वह किसके होता है, व्यक्ति जो व्यक्तिगत बैंक के बचत के खाते में जमा हो जाता है। व्यक्तिगत जो बैंक होता है उसके बचत के खाते में जमा हो जाते हैं। जैसे कि हम पैसा जमा किए, उससे जो कुछ पैसा मान के चलिए दो लाख जमा किया गया किसी बिजनेसमैन के तरफ से, और वह दो लाख किसी सामान्य ग्राहक में दे दिया दो रुपये के इंटरेस्ट पे, दो रुपये के इंटरेस्ट पे दे दिया, तो दो रुपये तो बैंक ले रहा है उनसे, और एक रुपया मान के चलो इसको दे रहा है इंटरेस्ट, तो एक रुपया तो बैंक को बच रहा है। तो वही कह रहा है जमा राशि को स्वीकार करता है। उसके बाद ग्राहक को भी अपना सामान्य ग्राहक जो हो तो उनको भी लाभ देता है। उसके बाद जो कुछ अंश अंश बच जाता है वो व्यक्तिगत बैंक के बचत खाते में जमा हो जाता है। इसी रुपया को बैंक ऋण के रूप में ग्राहक को देते रहते हैं। उसके बाद दूसरा क्या है कि ऋण प्रदान करना। एक तो क्या होता है कि जमा राशि को स्वीकार करना, जैसे किसी को पैसा जमा करना है तो वह क्या करता है, स्वीकार करता है, अपने अंदर रख लेता है और जब जरूरत पड़ता है उनको दे दिया जाता है। दूसरा क्या है कि ऋण प्रदान करना, मतलब ब्याज पे पैसा देना कह सकते हैं, या लोन देना, जिसे बैंक के नज़रिए से उसे क्या कहते हैं हम लोग, लोन लेते हैं। तो सॉरी यहाँ पे व्यवसाय होगा। व्यवसाय बैंक का दूसरा मुख्य कार्य लोगों को ऋण प्रदान करना है। मतलब व्यवसाय बैंक का दूसरा कार्य क्या है, हमको कुछ प्रमुख कार्य बताना था व्यवसाय बैंक का, था हम दूसरा कार्य क्या देखते हैं कि लोगों को ऋण प्रदान करना। ग्राहक से बैंक ब्याज कमाते हैं, यह ब्याज यह ब्याज भी बैंक का मुख्य आय होता है। और जो ग्राहक से ब्याज कमाते हैं बैंक, वही ब्याज क्या होता है कि बैंक का मुख्य आय का स्रोत होता है। बैंक में जो रुपया जमा रहता है उसे ऋण देता है, मतलब जो रुपया जमा हो जाते हैं जो ब्याज के जरिए उसके पास आते हैं, या जो लॉन्ग टाइम के लिए जो ग्राहक जमा कर किए जाते हैं उसी को ऋण के रूप में दूसरे ग्राहक को देता है। इस कारण से क्या होता है कि जमा जमा जो राशि जमा जितने भी रकम होते हैं एक साथ निकाल लेते हैं। जो यदि चाहते हैं आप तो एक साथ भी सारे रकम को क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। इसकी हम कह सकते हैं कि इसकी आशा कम रहती है कि दिन, यानी कि कह सकते हैं दिन प्रदान करने की जो बैंक का आधार है, ऋण प्रदान करने की जो बैंक का आधार, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है। ये कह रहा है कि मतलब कि ये संभावनाएँ बहुत कम रहती है, ये आशाएँ बहुत कम रहती हैं कि सभी ग्राहक अपने पैसे एक साथ निकाल लें। यह बहुत ही कम ऐसे देखने को मिलती है। कभी कोई ग्राहक निकाले तो दूसरा ग्राहक तो नहीं निकालेगा, किसी न किसी का पैसा तो बैंक में रहेगा ही रहेगा। इस आधार पर वह क्या करता है, ग्राहकों को ऋण प्रदान करता है। और क्या कह सकते हैं हम कि ऋण प्रदान करने का यह क्या है, एक आधार भी है बैंक। उसके बाद हम तीसरा इसका जो कार्य है वह देख लेते हैं।
सामान्य उपयोगिता संबंधित कार्य, मतलब किसी को सामान्य उपयोगिता हम जान लेते हैं क्या होता है। इन कार्यों के अलावा व्यवसाय बैंक कुछ अन्य कार्य को भी संपादन करती है। जैसे किसी को ऋण लेना है, उसके बाद भी और भी काम होता है जो बैंक हमें देती है। उसके बाद हमें बहुत सेवाएँ देती है, जैसे यात्री चेक हो गया, एटीएम की सुविधा होती है, कहीं भी हम पैसा निकाल सकते हैं। उसके बाद लॉकर की सुविधा देती है, यदि आपको कोई जेवरात या कागजात या इम्पोर्टेंट कोई नोट चीज़ें रखनी होती है तो आप बैंक में सुरक्षित रख सकते हैं। तो सामान्य उपयोगिता संबंधित और भी कार्य देखते हैं क्या क्या देती है वो हमें। इन कार्यों के अलावा जो हमें जमा राशि जो हमसे स्वीकार करता है, उसके बाद हमें ऋण देता है, उसके बाद भी एक कार्य हुआ बैंक से हमें मिलते हैं, वो क्या है देख लेते हैं। इनके अलावा व्यवसाय बैंक कुछ अन्य कार्य को भी संपादन करती है। जो हमें दो कार्य अभी देखे थे उसके अलावा भी व्यवसाय बैंक क्या करती है, अन्य कार्य को भी संपादन करती है। जैसे हम कह सकते हैं कि यात्री, यात्री चेक या ड्राफ्ट एटीएम या चेक ड्राफ्ट एटीएम आदि जारी करना। उसके बाद हम कह सकते हैं लॉकर की सुविधा देना, यानी कि हमें बैंक क्या देती है, यात्री चेक भी देती है, एटीएम भी देती है, ड्राफ्ट भी देती है, उसके बाद लॉकर की भी सुविधा देती है। ये सारे बैंक के द्वारा ही हमें दिए जाते हैं। आदि इन सेवाओं से बैंक को ग्राहक, बैंक से ग्राहकों को क्या होती है, बहुत ही, बैंक से ग्राहकों को क्या होती है, बहुत ही लाभ, मतलब लाभ होती है। यहाँ पे थोड़ा सा पता नहीं प्रिंटिंग में कैसे मिस्टेक हो गया, तो उससे क्या होता है कि ग्राहकों के बहुत ज़्यादा लाभ होते हैं। तो ये तीन इनके जो कार्य थे, जो प्रमुख व्यवसायिक बैंक का कार्य थे, तो वो कार्य हम देख चुके हैं। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा वो हमारा होंगे राष्ट्रीय वित्त संस्थाएँ। तो इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि राष्ट्रीय वित्त संस्था क्या होती है, इसे कितने भागों में बांटा गया है। तो आई थिंक लोग व्यवसाय बैंक के कार्यों के बारे में समझ गए होंगे कि क्या होते हैं, कैसे इससे कौन-कौन से कार्य होते हैं। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक रहने देते हैं इतना ही, आगे वाले वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन को कंटिन्यू करेंगे।